ताकि क्लाइंट को भी अफसोस हो कि यार मैं बताना भूल गया यार, फिर भी photographer ने कोऑपरेट किया, क्योंकि हमें कोऑपरेट तो करना ही पड़ता है। दोस्तों आज का वीडियो हमारे वेडिंग photographer के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि भैया एक पाँच से सात साल तक फोटोग्राफी करने वाले व्यक्ति का क्वेश्चन है मेरे पास कि भैया मेरे पास वेडिंग बुकिंग नहीं आती, अब मैं क्या करूं, मुझे आता तो यही वर्क है, तो अब मैं करूं तो क्या करूं। तो उन्होंने मैंने कुछ चर्चा की जो मैं आपके साथ में शेयर करना चाहता हूं, और यही समस्याएं हर एक व्यक्ति, हर एक वेडिंग photographer के साथ में आती है और वह इस समस्या को जो है बहुत बड़ी समस्या बना लेता है, क्योंकि यह समस्या हमारी तो है ही है, साथ ही साथ ये photography business की भी समस्या है। तो कुछ ऐसी बातें हैं जो मैं आपके साथ में शेयर करना चाहता हूँ जिससे आपका फोटोग्राफी व्यवसाय बहुत ज़्यादा अच्छे से चलेगा और काम भी आप बहुत ज़्यादा अच्छे से कर पाएंगे और वेडिंग बुकिंग भी आपके पास हमेशा कंटिन्यू आती रहेगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त vijay badoliya, आप देख रहे हैं Ajay Mds Photography channel. दोस्तों सबसे पहली बात मैं ये कहूँगा कि सौ तरह के वेडिंग photographer हैं और सौ तरह के ही क्लाइंट मिलते हैं। हमें किस तरह से हमारा काम को करना है और किस तरह से हमें हमारे क्लाइंट के साथ में जो है शेयरिंग करना है, तभी तो हमें पता चलेगा कि हमारा photography business कितना अच्छे से चल रहा है और क्लाइंट हमें किस तरह से पसंद कर रहा है। ये बहुत सारी शर्तें और नियम होती है जो कि photography business में हमें अप्लाई करना होती है। बहुत से ऐसे photographer होते हैं जो बिना कुछ सोचे समझे इस फील्ड में आ जाते हैं और फील्ड को ख़राब करते हैं, photography business को ख़राब करते हैं और फिर कहते हैं कि भैया मेरे पास वेडिंग बुकिंग नहीं आ रही है, मैं काम नहीं कर पा रहा हूँ, और या तो वो चार से पाँच सालों में अपना फोटोग्राफी व्यवसाय बंद कर देते हैं, किसी और व्यवसाय में चले जाते हैं। फोटोग्राफी व्यवसाय बहुत ज़्यादा अच्छा है, लेकिन आपको कुछ नियम और शर्तें रखना होगी जो मैं आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ। आप जब भी बुकिंग ले wedding photography और भी अदर काम होते हैं जो हमें भैया आउटडोर जाके करना होते हैं, बर्थडे शूट होता है, पार्टी शूट होता है और भी बहुत सारे ऐसे जो काम होते हैं जिसमें फोटोग्राफी का नाम आता ही आता है। और फोटोग्राफी हमें हर वक्त हर जगह पर करना होती है। आजकल कोई सा भी फंक्शन होता है, कोई सा भी इवेंट होता है, उसमें बिना फोटोग्राफी के काम नहीं हो पाता है, तो हर जगह हमें जाना पड़ता है और हम हमारा काम जो है अलग अलग तरीके से करते हैं। तो आपको सबसे पहले क्लियर बात कर लेना चाहिए अपने क्लाइंट के साथ में। हाँ में हाँ कभी नहीं मिलाना चाहिए, हाँ मिलाना चाहिए लेकिन हाँ तभी तक मिलाना चाहिए जो आप उनको दे सकते हैं और क्लाइंट भी आपके उस काम से जो है खुश हो सकता है। उस चीज़ पर हाँ में हाँ मिलाना चाहिए। सिर्फ बुकिंग के लिए आपको क्लाइंट की हाँ में हाँ नहीं मिलाना चाहिए। स्पष्ट बात आपको हमेशा शुरू में ही कर लेना चाहिए कि भैया हमें पेमेंट के मामले में जो है इस तरह से पेमेंट चाहिएगा, हमें काम करने से पहले इतना पेमेंट चाहिए, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है। मैंने इसके ऊपर पूरा एक डिटेल में वीडियो बना रखा है जो कि बुकिंग ऑर्डर के ऊपर है कि भैया हमें जब बुकिंग करते हैं तब हमें पच्चीस परसेंट लेना चाहिए या पचास परसेंट लेना चाहिए, पचहत्तर परसेंट लेना चाहिए, काम हो जाने पर हमें कितना पेमेंट लेना है और काम देने के बाद हमें कितना पेमेंट लेना है, वर्क पूरा हो जाने पर हमें पूरा पेमेंट जो है क्लियर चाहिए। तो ऐसी आपको स्पष्टीकरण की बात कर लेना चाहिए जब आप बुकिंग करते हैं। यदि आप इस तरह की बात नहीं करते हैं तो क्लाइंट के बहुत तरह के बहाने होते हैं कि भैया आपने काम तो दिया ही नहीं, आप पैसा किस बात का मांग रहे हो, पहले काम लेके आइए फिर पैसा ले जाइए, पूरा एक साथ ले जाइए, ऐसी बहुत सारी बातें होती है। क्लाइंट भी इस जगह गलत नहीं है क्योंकि आपने उसको डिटेलिंग में स्टार्टिंग में नहीं समझाया। इसलिए मैं कहता हूँ कि दोस्तों आपको जिस तरह से पेमेंट लेना है आप आपका स्पष्टीकरण पहले रखें। यदि क्लाइंट ने पूरा वर्क ले लिया है, पूरा काम ले लिया है और आपका पूरा पेमेंट नहीं किया है तो फिर आप गलती में, क्योंकि आपने स्पष्ट बात नहीं की थी क्लाइंट से, फिर बाद में क्या बार्गेनिंग नहीं करना पड़ा हमें, इसलिए हमको शुरू में स्टार्टिंग में ही जो है क्लियर कर लेना चाहिए। तो इस तरह की स्थिति पैदा ना हो उसके लिए आप मेरा पहले बनाया गया वीडियो देख लीजिएगा, जिसका लिंक मैं आपको साथ में डिस्क्रिप्शन में शेयर कर रहा हूँ। और बाकी आगे की बातें हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ, जिससे आपके फोटोग्राफी व्यवसाय में हंड्रेड परसेंट बदलाव आएंगे। दोस्तों photography business में हम क्लाइंट से जब पेमेंट मांगते हैं ना तो क्लाइंट नाराज़ हो जाता है, तो तब भी आप ही बुरे होते हैं, क्योंकि क्लाइंट क्या बोलता है, भैया बार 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 आप पैसा पैसा कर रहे हो, आपने काम तो कुछ लाकर नहीं दिया। जबकि क्लाइंट को ये पता होना चाहिए कि भैया हमने उनका काम आधे से ज़्यादा जब हम एक्सपोजिंग करने गए थे, जब उनका हम कैप्चर करने गए थे तभी हो चुका है, सिर्फ आउटपुट देना बाकी है। तो वो आउटपुट देने का काम जो होता है वो मुश्किल से दस या बीस परसेंट बाकी रहता है। तो अस्सी परसेंट काम हम उनका कर चुके होते हैं, लेकिन हमारे पास पेमेंट अस्सी परसेंट नहीं आता है। तो इस बात का स्पष्टीकरण होना जरूरी है, तभी तो आप आगे फोटोग्राफी में बढ़ पाएंगे और दूसरे अच्छे क्लाइंट का काम कर पाएंगे। क्योंकि दस बीस परसेंट पेमेंट रुकता है तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि आपने अभी तक उनको आउटपुट बना के नहीं दिया है, आपने उनको रो डेटा भी नहीं दिया है। इसलिए मैं कहता हूँ कि अभी दोस्तों आपको स्पष्टीकरण हो जाना ज़रूरी है। एक तो दोस्तों वेडिंग का काम में सबसे ज़्यादा समस्या ये आती है कि भैया आपका काम कितने समय में करके आप दे रहे हो। क्लाइंट भी आपको कई बार बोलता है कि भैया छः महीने हो गए आपने एल्बम अब तक बना के नहीं दिया। क्यों भैया बना के क्यों नहीं दिया? क्योंकि भैया आपने फ़ोटो सिलेक्शन नहीं किए। तो इस तरह के स्पष्टीकरण आप पहले अपने बिल बुक में, ऑर्डर बुक में उतार लेंगे ना कि भैया आपको शादी हो जाने के तीन महीने बाद आपको फ़ोटो सिलेक्शन करने के बाद मैं आपको एक महीने बाद बना कर दे दूंगा, तो ये स्पष्टीकरण ज़्यादा अच्छा रहता है। क्लाइंट भी हमें छः छः आठ आठ महीने एक एक साल तक फ़ोटो सिलेक्शन करके नहीं देता है, और फिर जैसे सिलेक्शन करके देता है चार दिन में हमको बोलता है कि भैया एल्बम बनाया या नहीं बनाया, तो हमें भी बुरा लगता है कि भैया आपने फ़ोटो सिलेक्शन करने में एक साल लगा दिया और अब आप हमसे चार दिन में आठ दिन में एल्बम मांग रहे हो। तो ये चीज़ें जो है पहले क्लियर कर लें ताकि आपको किसी तरह की समस्या ना आए। मैं तो कहता हूँ कि भैया वेडिंग कंप्लीट हो जाने के बाद अगले दिन ही आप सारा रो डेटा उनको दे दीजिए और रो डेटा तक का पेमेंट आप ले लीजिए। आप जब मेकिंग करते हैं, आप जब बनाते हैं, आप जब प्रिंट आउट करते हैं तो उसका पेमेंट अलग से ले लीजिए और निर्धारित कर लीजिए कि इतने समय में मैं आपसे फ़ोटो सिलेक्शन वाले ले लूँगा और इतने समय में मैं आपको बना के दे दूँगा, तो आपको भी किसी तरह की तकलीफ नहीं आएगी और क्लाइंट को भी किसी तरह की तकलीफ नहीं आएगी। तो इस तरह की चीज़ें जो हैं आप अपने व्यवसाय में ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। अभी तक आपने फोटोग्राफी में ऐसा इस्तेमाल नहीं किया, आपने सिर्फ बुकिंग पर ध्यान दिया और आपने बुकिंग कर ली और फिर बाद में आपको इन समस्याओं से जूझना पड़ा और आपको क्लाइंट के साथ में बहुत ज़्यादा बार्गेनिंग करना पड़ी और घाटे में कोई नहीं गया, सिर्फ सिर्फ photographer ही घाटे में गया है। तो इस तरह के स्पष्टीकरण हो जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, तभी आपको जो है फोटोग्राफी व्यवसाय में प्रॉफिट मिल पाएगा। और समय के साथ साथ आपको इन चीज़ों में भी Update होना है। कैमरों में आप Update हो चुके हैं, आपकी क्वालिटी में आप Update हो चुके हैं, लेकिन आपके व्यवसाय में आपने किसी भी तरह का Update नहीं लाया है।
तो ये चीज़ें जो हैं अब से हमें अप्लाई करना है। दोस्तों क्लाइंट को किसी भी तरह की समस्या नहीं चाहिए photographer से कि भैया उसको अलग-अलग टाइम पर बार-बार फ़ोन लगाना पड़ रहा है कि भैया यहाँ आ जाइए, प्रोग्राम चालू हो गया है, फोटोग्राफी कर लीजिए, वीडियोग्राफी कर लीजिए, एक को वहाँ पहुँचा दिया, एक को यहाँ पहुँचा दिया। इस तरह की समस्याएँ क्लाइंट के साथ में आती आती है और photographer के साथ में भी आती है। और फिर photographer क्या कह रहा है, आपको मुझे पहले बताना चाहिए था कि भैया एक समय पर दो फंक्शन चालू हो गए तो मैं एक उधर को पहुँचाऊँगा क्या मैं फिर एक इधर को पहुँचाऊँगा। तो इस तरह की समस्या ना होना चाहिए, क्योंकि यह आपने इस विस्तार से जब बुकिंग करी थी तब नहीं पूछा आपने क्लाइंट से। तो क्लाइंट से आप स्पष्टीकरण करेंगे कि भैया किस समय पर आपका क्या प्रोग्राम रहेगा। माना कि थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है, आधा एक घंटा प्रोग्राम जो है आगे पीछे चलता है, लेकिन आपको आपके फोटोग्राफर्स को एक्टिव रखना है कि भैया इस समय अगर प्रोग्राम नहीं चला है तो भी एक व्यक्ति को साथ में रखना है कि भैया तू वहाँ पर प्रोग्राम की जहाँ लोकेशन है वहाँ पर बैठ और इंतज़ार करके कुछ प्रोग्राम चालू हुआ हो तो हमको रिंग कर दे। क्योंकि यदि क्लाइंट ने भी आपको एक बार रिंग कर दी पूरे फंक्शन में तो आपका जो है माइनस पॉइंट रहेगा और बाद में क्लाइंट आपको वेडिंग ख़त्म हो जाने के बाद, फंक्शन ख़त्म हो जाने के बाद ज़रूर कहेगा कि भैया बार बार आपको फ़ोन लगा के बुलाना पड़ रहा था, चाहे उसने एक फ़ोन ही कर रहा। इसलिए कहता हूँ कि एक हेल्पर साथ में रखिए जिसे आप इस काम को भी दे दें कि भैया जब फंक्शन चालू नहीं हुआ तब भी तू लोकेशन पर रहे और हमको इन्फॉर्म कर देना, तो हम फटाफट आ जाएंगे लोकेशन पर और हम जो है रेडी रहेंगे। क्लाइंट को नंबर डायल करने का मौका ना दीजिए। दोस्तों एक चीज़ और जो है, कई बार photographer जो है डिस्कस नहीं करता है कि भैया आपके स्टेज प्रोग्राम रहेगा तो कितनी बजे से चालू रहेगा, क्योंकि कई बार मैंने देखा है कि स्टेज प्रोग्राम सात बजे रिसेप्शन चालू हो जाता है, लगभग लगभग ये एवरेज रहता है सभी photographer का और सभी वेडिंग का एक नॉर्मली सात, आठ या नौ, इससे ज़्यादा लेट नहीं होता। लेकिन कई बार जो होता है कि भैया हमें तोरण वाली स्थिति जो है पहले मिल जाती है, तो तोरण के नाम पर एक एक डेढ़ डेढ़ घंटा वेस्ट किया जाता है, क्योंकि प्रोसेशन अलग निकलता है सात बजे, फिर एक घंटा प्रोसेशन में लग जाता है, फिर एक घंटा स्वागत में लग जाता है और स्टेज पहुँच जाता है हमारा नौ बजे। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि भैया दूल्हा और दुल्हन पक्ष में बिल्कुल वो वाली बात हो जाती है कि भैया हम तो हमारा प्रोसेशन निकालने के लिए आए, हमें आपके रिसेप्शन से क्या मतलब है, तो हम तो प्रोसेशन आराम से निकालेंगे। इस तरह के झगड़ेबाजी और बार्गेनिंग भी बहुत सारी आपस में हो जाती है कई बार photographer और क्लाइंट के बीच में भी कि भैया जब चालू होगा तब करना, आप तो काम करने के लिए आए हो, कभी भी करो। तो इसमें आपका नुकसान ये होता है कि भैया आप ना ही कपल फ़ोटो ढंग से ले पाते हैं, बाद में समय नहीं रहता है, क्योंकि बाद में क्या है फास्ट फास्ट काम करना होता है और आप ना ही गेस्ट के फ़ोटो क्लिक कर पाते हैं, ना ही आप पार्टी में अंदर वीडियो बना पाते हैं, क्योंकि सारे काम जो है बाद में कम समय में चालू हो जाते हैं और आपको जल्दी जल्दी सब काम निपटाना पड़ते हैं और आपका ना ही डाटा ज़्यादा बन पाता है। आप सौ पचास फोटो में रिसेप्शन ख़त्म हो जाता है, आधे घंटे की वीडियो में रिसेप्शन ख़त्म हो जाता है, ना ही आप गेस्ट का वीडियो सही से बना पाते हैं। तो ऐसी स्थिति ना पैदा हो, इसके लिए आपको क्लाइंट को क्लियर कर लेना चाहिए कि भैया दो photographer मुझे एक्स्ट्रा लगेंगे रिसेप्शन के समय पर जो आपकी पार्टी कवर करेंगे, और दो photographer हम जो रहेंगे जब आपका स्वागत और जो प्रोसेशन आ रहा है, जो आप वेलकम करेंगे दूल्हे का, जो आप तोरण होगा, उस वक्त वहाँ पर दो चाहिए, तब जाके आप सुचारू रूप से उनको वीडियो और फोटो दे पाएंगे। यदि ऐसी स्थिति बन जाती है तो फिर आप आपके क्लाइंट को जवाब नहीं दे पाएंगे कि आपने वर्क नहीं किया, क्योंकि काम हो जाने के बाद कोई इस चीज़ को याद नहीं रखता है। तो आपको पहले पूछ लेना चाहिए कि आपका रिसेप्शन कहाँ पर है, कितने गेस्ट है और कितनी बजे आएंगे, क्योंकि गेस्ट आता है सिर्फ और सिर्फ स्पेशल खाना खाने के लिए और उनको बधाई देने के लिए, लेकिन उसको इंतज़ार नहीं होता है कि जब तक दूल्हा दुल्हन स्टेज पर नहीं बैठेंगे तब तक मैं नहीं जाऊंगा। इसलिए पार्टी का काम अलग होता है कवर करना और रिसेप्शन कवर करना अलग चीज़ होती है। दोस्तों एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है रिसेप्शन को लेकर ही कि भैया जब स्टेज पर दूल्हा दुल्हन आते हैं तो वो किस तरह से आ रहे हैं, वो सिर्फ नॉर्मली ढोल से आ रहे हैं या फिर फॉग एंट्री रखी है या फिर दूल्हा दुल्हन हेलीकॉप्टर से उतर के आ रहे हैं। ये सारी चीज़ें आपको आपके क्लाइंट के साथ में पहले शेयर कर लेना चाहिए कि भैया आप एंट्री किस तरह की दूल्हा दुल्हन की रख रहे हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आप फोटो वीडियो कैमरा रेडी रखें। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि एंट्री तो ले, हाई लेवल की हो गई, पचास हज़ार रुपये की सिर्फ दूल्हा दुल्हन की एंट्री रखी थी, लेकिन हम फोटोग्राफी ही पूरी शादी में पच्चीस से तीस हज़ार रुपये में कर रहे हैं, तो फिर कैसा लगेगा हमें। इसलिए आपको एंट्री को भी पूछ लेना चाहिए किस तरह की एंट्री हो रही है, उसके अकॉर्डिंग आप कैमरे इस्तेमाल करें और आप आपका बजट जो है अपने क्लाइंट को बता सके कि भैया जब क्लाइंट ही इतनी बड़ी पार्टी कर रहा है, इतना बड़े गार्डन में, इतने बड़े रिसोर्ट में वेडिंग कर रहा है, एंट्री में पचास हज़ार रुपये की एंट्री लगभग लगभग वो रख रहा है, तो हम हमारा चार्ज क्या होना चाहिए और हम उससे किस तरह का आउटपुट दे पाएंगे। यदि आप पच्चीस से तीस हज़ार रुपये की बुकिंग लेते हैं और उस क्लाइंट की सिर्फ एंट्री ही पचास हज़ार की है, तो फिर आपकी फोटोग्राफी को जो है बदनाम करना ही करना है कि भैया हमने पचास हज़ार का खर्चा किया था, हमने पाँच लाख की शादी करी थी, हमने दस लाख की शादी करी थी और आपकी फोटोग्राफी में आउटपुट क्या आया है। इसलिए मैं कहता हूँ दोस्तों, वेडिंग में सिर्फ काम ही मायने नहीं रखता है, वेडिंग में बैकग्राउंड भी मायने रखता है कि भैया बैकग्राउंड किस तरह का है, लोकेशन किस तरह की, स्टेज किस तरह का, एंट्री किस तरह की, पार्टी हमारी जो है किस तरह का खर्चा कर रही है, उसके अकॉर्डिंग हमें फोटोग्राफी करना है। पार्टी को भी हमें अच्छे से अच्छा वर्क देना है। यदि आप पूरी बार्गेनिंग और पूरी डिस्कशन और पूरी चीज़ें जो है क्लियर अपने क्लाइंट के साथ में नहीं करेंगे तो आप अपनी फोटोग्राफी को उनके सामने किस तरह से रख रहे हैं, इसलिए सारी चीज़ें स्थिति क्लियर हो जाएगी ना, तो आप भी उनको बहुत अच्छा काम दे सकेंगे। इन चीज़ों का आप बिल्कुल स्पष्टीकरण कर कर पूछिएगा ज़रूर। दोस्तों वेडिंग के सारे फंक्शन इंपॉर्टेंट होते हैं, स्टेज, वरमाला, फेरे, मामेरा, माताजी पूजन सभी, लेकिन साथ ही साथ में हमें ध्यान रखना है कि विदाई, विदाई कब हो रही है हमारे क्लाइंट की, कि भैया रिसेप्शन बारह बजे ख़त्म हो गया, बारह बजे बाद एक बजे फेरा चालू हुआ, दो बजे तक फेरे ख़त्म हो गए, तीन बजे तक फेरे ख़त्म हो गए, लेकिन विदाई कब हो रही है और हम यहाँ से फ्री होकर कैमरा पैक कितने बजे तक कर लेंगे, ये चीज़ें आपको क्लियर कर लेना चाहिए। क्योंकि अगले दिन के प्रोग्राम बहुत सारे होते हैं कि भैया हमने डबल डबल बुकिंग ले रखी है, नेक्स्ट बुकिंग ले रखी है, हम सिर्फ ध्यान रखते हैं कि दो दिन की वेडिंग है लेकिन विदाई का ध्यान नहीं रखते, अगला दिन हमारा ख़राब हो रहा है या फिर अगला दिन हम दूसरे का काम कर सकते हैं। तो विदाई के बारे में आप स्पष्टीकरण कर लें, क्योंकि बहुत से photographer ने गलती करी है कि भैया वेडिंग करने चले गए दो सौ तीन सौ किलोमीटर दूर बारात में और विदाई नहीं हो रही वहाँ से, विदाई होने के बाद भी कितनी बजे हम हमारे शहर में पहुंच जाएंगे ताकि हम दूसरी वेडिंग को आराम से कर सकें। हर वेडिंग आपके घर के बाजू में नहीं हो रही है, कई बार आपको 50 किलोमीटर, 100 किलोमीटर, 200 किलोमीटर कहीं पर भी जाना पड़ सकता है। और आप हर वक्त ब्राइडल की तरफ से नहीं होंगे, आप ग्रूम की तरफ से भी होंगे। बारात आती भी है जाती भी है, सब तरह के काम होते हैं। तो आपको यह क्लियर करना है, विदाई से फ़ोटोशूट वीडियो शूट करने के बाद हम फ्री कितनी बजे हो जाएंगे, या फिर आपको विदाई शूट करना भी है या नहीं करना है। मैंने पहले बार भी आपको बताया था कि भैया विदाई को शूट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, चाहे आप लड़के की तरफ से हो या लड़की की तरफ से हो, आपको हर एक मोमेंट कैप्चर ज़रूर करना है। यदि आपका क्लाइंट मान जाता है कि कोई बात नहीं विदाई मत लेना, आप आपके नए प्रोग्राम पर उस वक्त फ्री होकर चले जाना, तो बात अलग होती है। लेकिन इसका लिखित में जवाब चाहिए होता है, जो कि बिल बुक में आपको लिखवाना चाहिए, तभी आप आपकी wedding photography का पैसा व्यवस्थित ले पाएंगे और आपके आपकी क्लाइंट से जो है बार्गेनिंग नहीं होगी और फिर आप बोल ही नहीं पाओगे कि भाई मेरे पास वेडिंग बुकिंग नहीं आती है। इस तरह से क्लाइंट जो नाराज़ होता जाता है, क्योंकि हम सब फोटोग्राफरों के जो है ना क्लाइंट फिक्स होते हैं काम करने के लिए, काम को समझने के लिए, व्यवहार को समझने के लिए और एक अंडरस्टैंडिंग बनाने के लिए। तो ऐसे उनसे जो अंडरस्टैंडिंग बिगड़ती जाती है और हम काम जो उनको अच्छे से नहीं दे पाते, इसलिए ही तो हमारे पास वेडिंग बुकिंग नहीं आते हैं। तो ये बहुत अच्छा सोल्यूशन होगा कि आप सारे स्पष्टीकरण पहले कर लें, ताकि क्लाइंट को भी अफसोस हो कि यार मैं बताना भूल गया यार, फिर भी photographer ने कोऑपरेट किया, क्योंकि हमें कोऑपरेट तो करना ही पड़ता है, चाहे वेडिंग टाइम पर कंप्लीट हो गई हो या फिर टाइम से ओवर हो गई हो, या फिर आपने फंक्शन टाइम पर चालू कर दिया या फिर दो चार घंटे बाद भी चालू किया है। तो इसलिए आपको स्पष्टीकरण करना ज़रूरी है ताकि आप गलती में कहीं से कहीं तक न रहें, क्योंकि हर क्लाइंट भले ही वह हमारा रिलेटिव हो या फिर हमारा क्लोज हो, वो आपको गलती बाद में हंड्रेड परसेंट गिनाएगा। मुझे खुद को गलती गिना रखी है कई बार क्लाइंट ने, क्योंकि मैंने क्लाइंट से बहुत बार चर्चा करी है कि भैया आपका संगीत जो हो रहा है, संगीत में आपके गेस्ट कितने आएंगे। रिसेप्शन में तो हमें पता है कि आपने 800 व्यक्तियों का खाना, 1000 व्यक्तियों का खाना रखा है, लेकिन आपके संगीत में आपने कितने लोगों को बुलाया। संगीत नॉर्मल खाली फैमिली के साथ में करेंगे भैया, ज़्यादा विशेष नहीं है। तो आपको एक और एक्स्ट्रा कैमरा लगाने की ज़रूरत है? नहीं नहीं, उस वक्त तो कोई ज़रूरत पड़ेगी नहीं संगीत में करने की, तो आप एक ही कैमरे से काम कर लेना। और संगीत में डांस ज़्यादा थे और आठ बजे संगीत जो है चालू हो गया। हमारा कैमरा संगीत के ऊपर लगा रहा, वीडियो कैमरा, और हमने सबके संगीत पूरे पूरे रिकॉर्ड करे। कई बार क्लाइंट की यह भी शिकायत होती है कि संगीत में आपने डांस पूरे कवर नहीं किए, तो भी हमें प्रॉब्लम हो जाता है, इसलिए हमने डांस पूरे कंप्लीट रिकॉर्ड किए, लेकिन हमारा कैमरा जो है पार्टी में नहीं जा पाया। और फिर उसके बाद क्लाइंट ने अगले एक दो महीने में भी डाटा लिया, तब उन्होंने हमसे शिकायत कर दी कि आपने एक बार भी कैमरा पीछे नहीं घुमाया जहाँ पर लोग खाना खा रहे थे, जबकि खाना खाने का सिर्फ कैमरा पीछे घुमाने से संबंध नहीं है। कैमरे को ट्राइपॉड से निकाल कर, संगीत से हटाकर हमें पार्टी में ले जाना होता है, तब जाके 10-5 मिनट का वीडियो बन पाता है। लेकिन ऐसी स्थिति बनी कि भैया कंटिन्यू डांस चल रहे थे और कैमरा वहाँ से हिल नहीं पाया तो पीछे रिकॉर्डिंग नहीं हो पाया, जबकि ये रिकॉर्डिंग हमने किसी न किसी कारण से सिर्फ मोबाइल से बना ली थी, क्योंकि हमारे पास कैमरा एक्स्ट्रा नहीं था, क्योंकि हमें पता था कि पार्टी इस चीज़ की हमसे शिकायत करेगी। तो ये होते हैं हमारे तरीके पार्टी से बात करने के और स्पष्टीकरण करने के, ताकि हम उन्हें बाद में कह सकें कि भैया आपने ही मना किया था इसलिए हम नहीं लगा पाए। तो यह क्लियर कर लेंगे ना तो आपका फोटोग्राफी व्यवसाय बहुत ज़्यादा अच्छा चलेगा और आप अच्छे से अपने क्लाइंट को समझा पाएंगे और कंटिन्यू उन्हीं के फैमिली में एक के बाद एक प्रोग्राम करते रहेंगे और आपके पास वेडिंग बुकिंग लगातार आती रहेगी। तो आप अब शिकायत जो भी हो आपकी, आपके किसी भी तरह का कुछ भी प्रॉब्लम आया हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं उसका सोल्यूशन आपको हंड्रेड परसेंट दूंगा। हो सकेगा तो कमेंट में ही दूंगा, नहीं तो मैं आपको कॉल कर कर भी बातचीत कर कर आपको सोल्यूशन दूंगा। यदि इस वीडियो से आपको कुछ भी समझ में आया है तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। कमेंट आप बहुत कम करते हैं, कमेंट अगर आप करेंगे ना तो मैं आपके हर एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाल दूंगा और आपको मैं एक अच्छा बेहतरीन photographer बना दूंगा, क्योंकि मुझे wedding photography से जो है कहीं ना कहीं नब्बे परसेंट काम मिलते थे, लेकिन अब मैं wedding photography से चालीस परसेंट काम करता हूँ। सिक्सटी परसेंट काम जो है मेरा दूसरा अदर काम से करता हूँ, क्योंकि wedding photography करना हर किसी के बस की बात नहीं होती है। wedding photography वही कर सकता है जो इस wedding photography को दस साल से जिया हो, wedding photography करते करते दस साल का उसको एक्सपीरियंस ना हो गया हो। मुझे एक्सपीरियंस जितना भी है मैं आपके साथ में शेयर करूँगा और आपकी सारी समस्याओं का सोल्यूशन करूँगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, हमारे साथ बने रहेगा। फिर मैं मिलता हूँ आपको नई नई photography Tips के साथ में, तब तक के लिए गुड डे।